नमस्कार दोस्तों टाइम हो गया है बारा बज के पचास मेंट ये आफ्टन हुन अपडेट है दस मईट यूजडे का और आज आपने फिर से देखा मार्केट नीचे से रिकवर किया तो कल भी बढ़िया पैसा बना आज भी अच्छा पैसा अभी चल रहा है 16,387 तो ध्यान स तो सेफ प्लेयर है वो अपना पैसा बुक करे और 16,415 के उपर होल्ड करता है तो दुबारा बाय की गाड़ी में बैट जाईए आपका टारगेट 16,480 है और मेरा परसनल व्यू है आज मुझे लगता है कि 16,400 को काट देगा और महां पे क्लोजिंग भी उसके उपर ही बैंक निफ्टी 34,670 इसके उपर होल्ड करता है तारगेट 34,800 34,800 के उपर 15-20 मिनट रुग गया तो जो गैप है जिसकी मैं चर्चा कर रहा था उसको भरने के लिए चला जाएगा 35,130 तक और 35,300 यह दो टारगेट के लिए 34,800 को टाप देगा सेम आप बैंक निफ्टी में लेके चलिए तो और निफ्टी में 16,480 16,480 के उपर होल्ड कर जाता है देखो 480 जाएगा कब जब 16,415 को काटेगा तो 480 के आसपस आपको जाके दिखिएगा ठीक है वहाँ पर जरूर प्रॉफिट बोक करिए 480 के उपर होल्ड होता है तो जरूर गैप फिल करने के लिए जाएगा 16,625 जो की ultimate target for time being हमने इस correction phase में जो pullback आना है उसका सोच के रखा हुआ है मैं आपके साथ weekly ounces में भी और daily ounces में भी share कर चुका हूँ ऐसा ही level bank nifty का कौन सा है 34,800 उसको sustain करने के बाद सेम वो कारवाई करेगा जो bank nifty करेगा अपना गै बाई बाई ही बोल रहा हूँ और डाउ जोन्स भी बहुत oversold है ठीक है तो यहां से short नहीं रहना है market में आप जहां पे अपना अपको comfortable समझे अपना book करते चलिए ठीक है HDFC bank मैंने आपको main group में दिया मुझे लगता है वो 1350 से उपर जाएगा पहला target उसने अचीव कर दिया टेलिग्राम पे नहीं है तो हर चीज की वीडियो बनानी मुश्किल है दोस्तों कोई stock दिखता है कुछ दिखता है बहुत मुश्किल है तो टेलिग्राम पे जुड़ी है description में link है उसका ठीक है तो यह है और मुझे लगता है कि आज निफ्टी 16400 भी टापेगा और 16470 भी